विदायक विकास ठाकरे से विवेद मुद्दो पर हमारी समवाद अता शितिजाद देश्मुक ने समवाद साता है इस दोरान ठाकरे बुले कि सदन में अगर कोई मुद्दे को उठाय क्या तो उसकी पुर्टता की चाती है विदायक विकास ठाकरे हमारे साथ है विदान भवन में आज आप कौन से मुद्दे को उठाने वाले हो या जिस तरह से हम देख रहे कि विदायक के मुद्दो को लेकर कही ना कही यहाँ पर चर्चा नहीं होती है ऐसे कल जो है देशवनती के संपादक है प्रकाश पूरे उन्होंने बहुत हंगामा किया है आपका क्या माद है मुझे लगता है कि विदान सभा के सभागरों में 288 सदस्य आते हैं हर सदस्य को अपने मद्दार संक्या मामला उठाने की इच्छा रहती है मगर समय के अनुसार और जो प्रोटोकॉल है उसके अनुसार जो नियामा वाली के अनुसार जिसके लक्षिवेदी लगी किसकी का तारांकित प्रश्ण लगा तो उसके उपर चर्चा होती है हमारी कोशिश रेती है कि विदर्ब में अधिवेशन है तो विदर्ब के और नाकपूर के मुद्धों के ऊपर चर्चा होना चाहिए वैसी लक्षवेदी हमने लगाई विदानसभा अध्यक्षे से भी विननती की है कि नाकपूर में अधिवेशन है तो नाकपूर के चार पाज जो जनता से जड़िवे मुद्दे है जिस वज़े से नाकपूर शहर की जनता त्रस्त है ऐसे मुद्दे के ऊपर चर्चा करने के लिए लक्षवेदी लगाने की मांग की है उन्हें लिखित में हमने निवेदन भी दिये है मुझे लगता है कि सोम तो आमें तीन दीन ही अधिवेशन रहेगा 20 सारी को अधिवेशन खत्म हो रहा है तो क्या विद्धाप को इस बार भी कुछ नहीं मिल रहा है आपको भी कुछ मुद्दो पर सकारतमक जो है आश्वाजन या सकारतमक भूमी का सरकार की देखिए अगर हम सभा गुरों में च जिसके उपर हमने विदान सभा अध्यक्षय का और मंत्री राज्य सरकार का लक्षय के इंदित किया है उसके रिजल्ड आना भी शुरू हो गए जिस विशे की चर्चा होगी वो विशे तो होता है मगर उसके अलावा जो लिखित रूप में हम जो लक्षवेदी दालते है तारंकित प्रश्चन दालते है उसके जवाब आते हैं उससे काम होते हैं इसे हमें लगता है तो यह थे विकास ठाकर विदायक नाखपूर से और इनकी कई जो सदन में उठाया मुद्दोग को जो है सकारत मंग्भूमी का जो है सरकार की ओर से मिली है इसा उनका कहना है